अस्सलाम वालेकुम जी, Khadija Mahmood Shahid, Haseena Moin official page की एडमिन। अगर मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है तो मुझे कोई थम्स अप या कोई कमेंट करके बता दें ताकि फिर हम अपना आज का सेशन शुरू करें, Live Poetry Session। और एक चीज़ और भी मुझे कहनी है, क्योंकि आप लोगों के कमेंट्स मुझे थोड़ी सी देर से मिलते हैं, तो अगर किसी का कमेंट स्किप हो जाता है तो please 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 बुरा नहीं मानना और उसको रीशेयर कर दीजिएगा, क्योंकि शुरू के कमेंट्स मुझे नहीं मिलते। और मैं देख रही हूँ कि मेरी फेसबुक फैमिली ने मुझे ज्वाइन कर लिया है। हुसैन हवा, अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? अच्छा, इसका मतलब मेरी आवाज़ क्लियर आ रही है। ओके, हेलो जी, आप अगर एक्चुअली आपका नाम जो है वो हिंदी में लिखा हुआ आ रहा है, अगर आप रोमन में अपना नाम बता दें तो मैं आपके नाम के साथ भी जो है आपका मैसेज पढ़ूँ। ओके जी, हुसैन ने कहा yes voice is clear, that's great. Ali Naik कह रहे हैं परफेक्ट। ओके, मोइज़ रजाक जतोई हेलो, वकार चीमा वालेकुम अस्सलाम, कैसी है मेरी फेसबुक फैमिली ये बताइए। ओके, सुमेरा फैज़ वालेकुम अस्सलाम। मोइज़ रजाक जतोई कह रहे हैं जी वॉइस आ रही है आपकी, ग्रेट। वाजिद सुल्तान वालेकुम अस्सलाम जी, दोबारा अस्सलाम वालेकुम। जिनका हिंदी में नाम आ रहा है प्लीज़ आप मुझे उर्दू में अपना नाम भी बता दें। युसरा खान हे हेलो। वाजिद सुल्तान कहते हैं कि हम चाहते तो कब का तुझे मना लेते, हम चाहते तो कब का तुझे मना लेते, मगर तू रूठा नहीं बदल गया है। क्या बात है जी। चौधरी शकील अहमद वालेकुम अस्सलाम। जीशान सलीम शानी कह रहे हैं सलाम से, वालेकुम अस्सलाम मेरे भाई। तौकीर तकी कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद शुएब वालेकुम अस्सलाम। साइमा सैयदैन अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ओके जी, अगेन मेरी रिक्वेस्ट है कि जो आ, आ, आपका नाम मुझे नहीं पता, जो हिंदी में जिनका नाम है, तो इसलिए मैं आपका मैसेज फिट। आप कैसी हैं? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन मुझे आपका नाम नहीं पता। हुमा रिजवान, आप अपना नाम भी नीचे अगर लिख दें तो मैं आ, पढ़ने में मुझे आसानी होगी। हुमा रिजवान ज़ुबैरी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। शाहिद असलम वो कह कालसी कह रहे रब्बुल आलमीन आपका हामी और नासिर आमीन, thank you so very much मेरा भाई। मलिक साकिब, आज आपका लाइव आने का कोई नोटिफिकेशन नहीं था? नहीं जी बिल्कुल था, गलती से मुझसे डिलीट हो गया, मैं कुछ और पोस्ट कर रही थी और गलती से वो डिलीट हो गया। ओके मोइज़ रजाक जतोई, मैं आ, मैं आज आपको पहली बार देख रहा हूँ। मोइज़ रजाक भाई ऐसा क्यों कर रहे हैं मेरा भाई? अच्छा चले, मगर फिर भी welcome. Okay Muniba Warraich कहनी अस्सलाम वालेकुम ma'am. Muniba, I am not ma'am, I am your elder sister. Okay Yusra Khan, इनका नाम अब्दुल सलाम है जिन्होंने हिंदी में लिखा है। Okay Abdul Salam, welcome to the show. Okay Shamim Ishaq वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद फरहान नवाज़ कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम मेरे भाई, आपके ऊपर भी अल्लाह की बहुत रहमतें हों। जिस जिसने हमें जहाँ जहाँ से ज्वाइन किया है सब सलामत रहें, खुश रहें, अल्लाह पाक की बहुत सारी खुशियाँ आपके साथ हों। मोइज़ रज़ाक जतोई कह रहे हैं आप कैसे मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ओके मुबर्रा एहसान कह रहे हैं मेरा नाम भी लें, ये लीजिए आपका नाम बिल्कुल मैंने ले लिया। मोहम्मद शमशाद, वालेकुम अस्सलाम। फवाद मजहर, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? मैं बिल्कुल ठीक हूँ फवाद, आप कैसे हैं? फ़रा शहजाद, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, वालेकुम अस्सलाम। सैयदा शफ़ा ज़हरा, अस्सलाम वालेकुम बहन, वालेकुम अस्सलाम मेरी बहन, क्या हाल है आपके? मोहम्मद शुएब, इकबाल का कोई शेर के खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रज़ा क्या है। ज़ार मोहम्मद कह रहे हैं नाइस टू सी यू माशाल्लाह, thank you so very much, nice to see my Facebook family after a long time. Syed Shafa Zahra, आप आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मुनीबा वड़ाइच इन रिस्पेक्ट, मुनीबा मेरी तरफ से बहुत सारा प्यार, बहुत दुआएं। अमजद अली शाह, वालेकुम अस्सलाम। और मैं रुक जाए, मैं सी मोर पे जा रही हूँ, मेरा ख्याल है कुछ आया है। अच्छा जी, हैदराबाद सिंध से अमजद अली शाह ने हमें ज्वाइन किया है। मोहम्मद शमशाद रहे हैं कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मलिक इम्तियाज़, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मलिक साकिब बाजी, मलिक साकिब नहीं, आपका भाई नजमुस साकिब। अब मेरा भाई ऊपर आपका नाम मलिक साकिब लिखा हुआ आ रहा है, तो मैं क्या पढ़ूँ बता दें आप फिर। आमना नूर, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। नाहिद अली, वालेकुम अस्सलाम। फरजाना साजिद, वालेकुम अस्सलाम। सुमैरा फैज़ ने माँ के लिए बहुत खूबसूरत सी एक उदास सी नज़म भेजी है कि माँ तेरे बाद हो गए बेसाहिबा ऐसे जैसे नंगे सर कोई खुले आसमां में निकल आता है, ना रहे वो लब जो दुआ गो थे मेरे वास्ते, ना कोई अब मेरे दर्द में नज़र मजमहल नजर आता है। थोड़ी सी टाइपिंग एरर है। माँ के लिए मैं एक और मैं भी शेयर शेयर करूँगी कि तू ममता का एक समंदर है और मेरा खुदा तेरे अंदर है। सबीना खालिद सलाम, कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सैयदा शफ़ा ज़हरा कहनी अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, सेहत तंदुरुस्ती के साथ लंबी ज़िंदगी अता फ़रमाए और लवाहिकीन को खुशहाली इज़्ज़त ख़ास अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। आपके लिए भी मेरी ये सारी दुआएं हैं और जो जो इस वक्त जहाँ जहाँ से जिस जिसने हमें ज्वाइन किया है उन सब के लिए ख़ास दुआ। अल्लाह आपको बहुत खुश रखे, शाद रहें, आबाद रहें, कभी ज़िंदगी में कोई दुख छू के भी ना गुजरे, कभी जो है गर्म धूप छू के ना गुजरे, हमेशा खुशियाँ ही खुशियाँ रहें। हुसैन कह रहे हैं कि मैं तेरा हुस्न अगर फूंक दूँ दीवारों पर, शहर का शहर तिलिस्मात में ढल जाएगा। क्या बात है। फ़रा शहजाद कह रही हैं उफ़ कोई नया शेर प्लीज़। उफ़ तो फिर शेर अर्ज़ है कि दिल भी एक ज़िद पे अड़ा है किसी बच्चे की तरह, या तो सब कुछ ही इसे चाहिए या कुछ भी नहीं। यूनस फुल पूटो कह रहे हैं सलामत रहें बहन खैरपुर मीरस, दुआओं में याद कीजिएगा। बिल्कुल मेरा भाई। ओके। हुसैन हवा, यूं तो हर शख्स बड़े एहतराम से मिला, मगर जो भी मिला अपने ही काम से मिला। इतने जालिम लोग हैं। देखें फ़रा शहजाद चलें, अमजद इस्लाम अमजद का कोई सुना दें, मिले कैसे सदियों की प्यासा और पानी, ज़रा फिर से कहना।
बड़ी दिलरुबा है ये सारी कहानी, ज़रा फिर से कहना। समय के समंदर, कहा तूने जो भी सुना पर न समझे। जवानी की नदी में था तेज़ पानी, ज़रा फिर से कहना। ठीक है जी फरा। फवाद मजहर कह रहे हैं, जुर्म में हम कमी करें भी क्यों? तुम सजा भी तो कम नहीं करते। उफल्ला। अमजद अलीशा कह रहे हैं, जाहिद सद साला आया मैं कदे में लौट कर, ला शराब कोहना साकी इस पुराने के लिए क्या बात है। अमजद इकबाल मलिक, कैसे हैं आप? पिछली दफ़ा आप नहीं थे, आपकी शायरी मिस की हमने। अमजद इकबाल ने अपनी शायरी शेयर की है कि वो कुछ अपनों की हैं मजबूरियाँ हमराह वरना, वो कुछ अपनों की हैं मजबूरियाँ हमराह वरना, ज़िंदगी हम तेरा एहसान भला क्यों लेंगे। मुस्कुराहट की है ख्वाहिश मेरी कुछ चेहरों पर, इसलिए तेरी, इसलिए तेरा हर एक जब्र भी हम सह लेंगे। जो ना सुन पाए मेरा दर्द कभी भूल के भी, हम हर एक बात पे यूँ शेर नुमा कह देंगे। जिंदगी में नहीं मोहताज इनायत का तेरी, तान के सीना तुझे अलविदा हम कह लेंगे। बड़ी पछताएगी खोकर हमें दुनिया अमजद, हम फ़कीरों का क्या है, हम फ़कीरों का है क्या, हम तो कहीं रह लेंगे। ये अमजद इकबाल मलिक की अपनी शायरी थी, बहुत लाजवाब मेरे भाई। साकिब कह रही हैं कि आ, कह रहे हैं सॉरी मलिक साकिब कह रहे हैं आज के सेशन का टॉपिक है, आज के सेशन का टॉपिक है कि जी आपकी पसंदीदा शायरी, और मैं वो पढ़ूंगी। और नेक्स्ट सेशन से अब जो है मैंने टॉपिक जो है वो पहले से लिख के रख देना है और उस पर आपने टॉपिक्स पे जमा करनी है खूब सारी अच्छी अच्छी शायरी। ओके अनाबिया खान अस्सलाम वालेकुम, बहुत दिनों बाद आपको देखा, खुशी, thank you so very much Anabia, बहुत दिनों बाद आपसे भी मुलाकात हुई, बहुत खुशी हुई। अमजद खान हेलो, जवेरिया रशीद आमीन, अमजद इकबाल मलिक वेरी नाइस माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह मेरा भाई। अनाबिया खान आमीन, मोहम्मद नासिर आमीन, अल्लाह आपको भी खुशियाँ दे, बहुत शुक्रिया मेरा भाई। अमजद खान कह रहे हैं या तो मैं मरता नहीं, गंध हो, ओके अमजद खान मेरा ख्याल है कि आपको ब्लॉक करना पड़ेगा क्योंकि ये फैमिली वाला एक प्रोग्राम चल रहा है, इसमें अगर आप अपनी ख़ानदानी ज़ुबान इस्तेमाल ना करें तो बेहतर होगा। आलिया अहमद आमीन, खालिद बिन आज़ाद माशाल्लाह, thank you so much. Sabina Khalid अल्लाह आपको खुश रखे, अल्लाह आपको भी बहुत खुश रखे। अकबर आशिक अली खुश रहे, अल्लाह मियाँ आपको भी बहुत खुश रखे। मोहम्मद शुएब सलामत रहें, अल्लाह मियाँ आपको भी खुशियों के साथ शुएब रखे। हारून रशीद कह रहे हैं जता जता के मोहब्बत दिखा दिखा के खुलूस, बहुत करीब से लूटा है दोस्तों ने मुझे। अच्छा शाजिया मोइन कह रही हैं पोएट हिलाल मखदूमी कहाँ है, मुझे बिल्कुल उनका कोई आइडिया नहीं है शाजिया। परवीन हसन सलाम टू ऑल, भाई आप सबको सलाम दे रही हैं परवीन हसन, मेरी सारी फेसबुक फैमिली को। अमजद इकबाल मलिक कह रहे हैं thank कह रहे हैं thanks a lot dear sister, बहुत शुक्रिया मेरा भाई। और तौकीर तकी कह रहे हैं आईना हूँ हकीकत को बयां करता हूँ, चेहरे लोगों के उन पे अयां करता हूँ, तोड़ देते हैं बेदर्दी बेदर्दी लोग मुझे, बात सच्ची मैं जब और जहाँ करता हूँ। ये इनकी अपनी काविश है और बहुत लाजवाब काविश है। हुमा रिजवी, वालेकुम अस्सलाम। अच्छा फ़िज़ा अहमद चीमा, सलाम मैम। सर, मैम तो मैं हूँ ही नहीं, बहन हूँ मैं आपकी, आपने मुझे सिस्टर लिखना है। दोबारा जिस जिसने हमें अभी ज्वाइन किया है, वेलकम. और बहुत सारी दुआएं, अल्लाह पाक ढेर सारी खुशियां दे आपको, जहाँ रहें खुश रहें, जहाँ रहें आबाद रहें। अल्लाह पाक ज़िंदगी में कभी कोई दुख आप लोगों को ना मिले, खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें। और हाँ, और मेरी नाराज़गी आपसे है कि अभी तक जिन जिन लोगों ने मेरा यूट्यूब चैनल जो है वो नहीं सब्सक्राइब किया, उसको शराफत से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आज का वाला सेशन भी वहाँ अपलोड होने वाला है। Khadija Mahmood Shahid ऑफिशियल जो है शराफत से ज्वाइन कर लें, क्योंकि मैं बहन हूँ और बहन जो है ना वो लड़ भी सकती है। फवाद मजहर कह रहे हैं कि लोग देखें ना तमाशा मेरी रुसवाई का, नगमा फरियाद में ढल जाए ना शहनाई का। क्या बात है फवाद। हारून रशीद वालेकुम अस्सलाम। तौकीर तकी आपका भी शुक्रिया। परवीन हसन आमीन। हुमा रिजवी कहनी है खुश आबाद रहो, आप भी बहुत खुश रहें। अच्छा चलें जी, मैं भी अपनी पसंद का एक शेर निकाल। Ifra Khalid sister nice, thanks for your दुआ, दिल से दुआएं आप सबके लिए। मलिक साकिब कह रहे हैं आज के लिए सॉरी, आज आपको ज्वाइन नहीं कर सका कर सकता, प्लीज़ लाइव आने से पहले इन्फॉर्म ज़रूर करें। और इतने सारे आंसू बहाने की क्या ज़रूरत है मेरे भाई, बड़ी जल्दी मैं दोबारा लाइव आ जाऊंगी, कोई मसला नहीं है। आंसू नहीं, मैं चाहती हूँ मेरी फेसबुक फैमिली सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ उसके आगे पीछे रहें, कोई इशू नहीं। मैंने लिखा था, मैंने कहा ना गलती से डिलीट हो गया। मोहम्मद शुएब शुक्रिया। हारून रशीद आमीन। उमर इस्माइल आमीन। ओके, कितने सादा हैं फ़कीरों के अकीदे मुर्शिद, कितने सादा हैं फ़कीरों के अकीदे मुर्शिद, देख लेने को मुलाकात समझ लेते हैं। ओके जी, आ, अच्छा क्या बात है जी, शेर आना कम क्यों हो रहा है? चलें मैं एक और आपको सुनाती हूँ। आज मैंने अपनी भी कुछ पसंदीदा चीज़ें आप लोगों के लिए निकाल के रखी थी। मेरा शाम सलोना शाह पिया, कहीं रूह में प्यास पुकारेगी, कहीं आंख में आस पुकारेगी, कहीं खून कहीं दिल बोलेगा, कभी आना मक्तल गाह पिया। मेरा शाम सलोना शाह पिया, तेरी शक्ल बसारत आंखों की, तेरा लम्स रियाजत आंखों की, तेरा नाम लबों की आदत है, मेरी एक एक सांस गवाह पिया, मेरा शाम सलोना शाह पिया, हमें मार गई तेरी चाह पिया। ओके जी, Nighat Fatima dear, how are you to see you long. Nighat मैं लास्ट वीक आई थी, आप जो है आपकी एबसेंट लगी हुई है, इसलिए अब जो है ना नेक्स्ट टाइम जो जो एबसेंट हुआ होगा ना किस सेशन में, तो अब आप लोगों ने जो है एप्लीकेशन लानी है कि आप लोग एबसेंट क्यों हुए थे मेरे लास्ट सेशन में। मेरी फेसबुक फैमिली मेरे साथ मैं चाहती हूँ हमेशा रहे और खुश खुश रहे। ओके नैयर अब्बास वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? हुमा रिजवी, दोस्त होता नहीं हर हाथ मिलाने वाला, तुम तखल्लुस को भी इखलास समझ लेते हो फराज। नैयर अब्बास कह रहे हैं ज़िद, अरे अल्लाह, नैयर अब्बास तो ज़िद के साथ आ गए हैं। परवीन शाकिर की ज़िद लाए हैं ये और कह रहे हैं मैं क्यों उसको फ़ोन करूं, उसके भी तो इल्म में होगा। कल मौसम नहीं, कल शब मौसम की पहली बारिश थी। परवीन शाकिर हैं। या अल्लाह। और फिर फवाद मजहर कह रहे हैं, बेखुदी में सनम उठ गए जो कदम पहुंच गए बिन बुलाए उसकी दावत में हम। कोई बात नहीं, उसकी है तो चलें, जाना जायज़ है बिल्कुल आपका। उमर इस्माइल आप भी खुश हैं, thank you so very much. Nighat Fatima कह रही हैं, dear where are you, I saw you after twenty years. Nighat, मुझे बीस साल पहले आपने कहाँ देखा था, मुझे जल्दी से बताएं ताकि मुझे भी खुशी हो कि मेरी आ, मेरे जो हैं जानने वाले कहाँ बीस साल बाद मुझे देख के उनको कैसा लग रहा है। ओके, नैयर अब्बास कह रहे हैं कि हर मोहब्बत को समझता है वो नावल का वरक, उस परीज़ाद की तालीम किताबी होगी। शेख जी हम तो जहन्नुम के परिंदे ठहरे, आपके पास तो फिर फिरदौस की चाबी होगी। क्या कहने नैयर अब्बास। ओके, नैयर अब्बास कह रहे हैं, कुछ रोज़ मेरा फ़ोन अगर बंद रहे तो कर कर के मुझे याद बुरा हाल न करना, समझाती रही मुझको यही देर तलक बात, जब तक मैं तुम्हें खुद न करूं कॉल न करना। क्या कहने हैं। अमजद इकबाल मलिक कह रहे हैं कि बारिश ने दिल को ऐसे खामोशी से ढा दिया जैसे कोई मकान हो कच्चा गरीब का। शिकवे शिकायतें न गिला है किसी से अब, तस्लीम कर रहे हैं लिखा हम नसीब का। गैरों की दुश्मनी में भी थोड़ा लिहाज था, तोड़ा था जिसने हमको था रिश्ता करीब का। बेवजह बारिशों में उदासी के दर्द गम, ये मर्ज है हमारे नबस का, ये मर्ज है हमारे नबस के तबीब का। Amjad Iqbal Malik, thank you so very much. Okay, Nighat Fatima कह रही good effort, thank you so very much Nighat Fatima. Hussain कह रहे हैं, हुसैन हवा कह रहे हैं, क्या है, क्या बेहिसी मशरूत है जीने के लिए, एहसास वाले भी क्या जिया करते हैं। से आपस की बात है, वाकई एहसास वाले जो है ना आजकल जी नहीं पाते बेचारे, बहुत जल्दी दुखी हो जाते हैं। और नैयर अब्बास कह रहे हैं, कल शब दिल वहशी को सीने से निकाला, ये आखिरी काफिर भी मदीने से निकाला। ये फौज निकलती थी कहाँ खाना दिल से, यादों को निहायत ही करीने से निकाला। क्या बात है। और नैयर अब्बास आप कह रहे हैं, दाग दहलवी के शेर के साथ नैयर अब्बास आए कि ये आशिक़ व माशूक की रुखसत भी गज़ब है, परवाने गले मिल के जले शम सहर से। क्या बात है। सलाम जोखियो ग्रेट बहना, सदा खुश रहो। वालेकुम सलाम मेरे भाई, आप भी हमेशा खुश रहें, सलामत रहें, शाद रहें। जिस जिसने हमें जहाँ जहाँ से ज्वाइन किया है, अभी जिसने ज्वाइन किया है वेलकम. और इस दुआ के साथ कि बहुत खुश रहो, कभी ज़िंदगी में कोई तकलीफ़ ना पहुँचे, खुशियाँ ही खुशियाँ मिलें। फवाद मज़हर मैंने अभी पढ़ा है। उमर इस्माइल कह रहे हैं बहुत सारी दुआएं आपके लिए, बहुत शुक्रिया मेरे भाई, आपके लिए भी उससे डबल दुआएं। नैयर अब्बास कह रहे हैं, अमीर अब हिचकियाँ आने लगी हैं, कहीं मैं याद फरमाया गया हूँ। क्या बात है। फरजाना साजिद कह रही हैं कि उसके लहजे में बर्फ़ थी लेकिन छू के देखा तो हाथ जलने लगे। ये हैं अमजद इस्लाम अमजद।
निगहत फातिमा कह रही हैं love you dear, yes I join you, thank you so very much Nighat. Kausar Sheikh कह रही हैं ढेरों ढेरों सलाम और दुआएं, आपको भी बहुत सारी दुआएं, और जिस जिसने हमें जहाँ जहाँ से ज्वाइन किया है सबके लिए ढेरों दुआएं। सलामत रहो, शाद रहो, आबाद रहो, ज़िंदगी में कोई गम ना मिले, कोई तकलीफ़ ना मिले, सिर्फ खुशियाँ खुशियाँ मिलें। ओके, नैयर अब्बास कह रहे हैं कि मुसर्रत की तवक्को चाहिए तकदीर वालों को, हमें तो गम भी हस्बे मुद्दाए दिल नहीं मिलता। क्या बात है। अच्छा जी, फ़ाखिर शाह राज़ी कह रहे हैं, ओहो रुक जाए रुक जाए रुक जाए, पहली बार इन्होंने हमें ज्वाइन किया है फ़ाखिर शाह राज़ी ने। एतदाल ज़हूर है यारो, सब तवाज़ुन का नूर है यारो, मस्तियों का सुराग क्या पाते, रास्ते में शऊर है यारो। क्या बात है। अरे और शेयर करें तो राज़ी साहब का अपना शेर है। ओके, अवैस अली कह रहे हैं how to make her parents agree for marriage. बात यह है कि जी मैं मैरिज काउंसलर नहीं हूँ, इसलिए मैं क्या बताऊँ कि हम दुआ कर सकते हैं, हाँ ये ज़रूर कर सकते हैं कि हम सब मिलके इस वक्त जिस जिसने हमें जहाँ जहाँ से ज्वाइन किया है इज्तिमाई दुआ करते हैं वैस के लिए कि भाई भाभी के पेरेंट्स मान जाएं। ठीक है, लाल खान पहूर वालेकुम अस्सलाम। नैयर अब्बास कह रहे हैं कि क्या है अल्लाह जी, सी मोर पे जाती हूँ कहीं और। नैयर अब्बास कह रहे हैं क्या नाम कहा नामा बरने जवाब दो ख़त शौक़ आशिक़ ज़ार का, वहीं ख़त को आग में डालकर ये कहा कि ख़त को जला दिया। अच्छा जी, हुसैन हवा कह रहे हैं, रुक जाएं रुक जाएं रुक जाएं रुकें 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 जी, मैं सी मोर पे जाती हूँ, ये मैं कहीं और इसके बाद निकल जाती हूँ, ये आप आपकी एडमिन टेक्नो नहीं है। ओके जी, और हुसैन कह रहे हैं याद आते हैं बहुत जान से प्यारे हमको, खा गए खल्क ये ज़ूमानी इशारे हमको, हम समात को हथेली पे लिए फिरते हैं, कोई आवाज़ कहीं से तो पुकारे हमको, तू है वो कीमती नुकसान जो रास आया है, अच्छे लगते हैं तेरे बाद खसारे हमको। अपनी राय भी कोई चीज़ हुआ करती है, लोग जो चाहें बताएं तेरे बारे हमको, हम हैं वो पल जिन्हें औकात मुयस्सर न हुए, वक्त का वहशी भला कैसे गुजारे हमको। क्या बात है। निगहत फातिमा कहनी Al Murtaza school, okay I was student counsellor over there. और निगहत इनबॉक्स में मुझे थोड़ी सी डिटेल बता देना, really glad to see you after such a long time. Fawad Mazhar कह रहे हैं इकबाल डे स्पेशल। अच्छा चलें जी, इकबाल डे स्पेशल की वो ओके जी, ओके ओके ओके। तूने पूछी है इमामत की हकीकत मुझसे, हक तुझे मेरी तरह साहिब असरार करे, है वही तेरे ज़माने का इमाम बरहक जो तुझे हाजिर व मौजूद से बेजार करे। मौत के आईने में तुझको दिखाकर रुखे दोस्त ज़िंदगी तेरे लिए और भी दुश्वार करे। दे के एहसास ज़ियाँ तेरा लहू गरमा दे, फ़ुक्र की शान चढ़ाकर तुझे तलवार करे। फितना मिल्लत बैज़ा है इमामत उसकी जो मुसलमान को सलाती का परिस्तार करे।
इकबाल का एक शेर फिर मैं भी शेयर करूँगी कि दाराओ सिकंदर से वो मर्द फ़कीर ओला, वो जिसकी फ़कीरी में बुए असदुल्लाही, आई ने जवां मर्दा हक गोई और बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रूबाही। तारिक तातला फैसलाबाद से आए हैं, वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? Okay Nighat Fatima, glad to see with Urdu Adab, thank you so very much. Zeeshan Saleem Shani, आप कैसी हैं सिस्टर? मैं बिल्कुल ठीक हूँ मेरे भाई। अच्छा एक चीज़ मैं बता रही हूँ, अगर किसी का कमेंट मुझसे मिस हो गया हो तो प्लीज़ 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 ये नहीं सोचना कि मैंने जान के स्किप किया है। एकदम कमेंट्स में कभी कभी जो है वो ऊपर चला जाता है। अगर मैंने आपका नाम नहीं लिया हो प्लीज़ दोबारा मैसेज कीजिएगा कमेंट में, मैं लाजमी आपका कमेंट पढ़ूंगी। अच्छा फरजाना साजिद कह रहे हैं, वो कह रही हैं, देखें लोगों को मनाने में ना मुझे ये ये देखें सी मोर सी, और मैंने सी मोर कर रही हूँ। फरजाना साजिद परवीन शाकिर की ये खूबसूरत कलाम लाई है कि इतने अच्छे मौसम में रूठना नहीं अच्छा, हार जीत की बातें कल पे हम उठा रखें, आज दोस्ती कर लें। अरे हमेशा ही दोस्ती में रहेंगे। ओके सरफराज आलम अस्सलाम वालेकुम, जीती रहें। वालेकुम अस्सलाम मेरे भाई, सलामत रहें, शाद रहें, आबाद रहें, खुशियों के साथ रहें। और जिन्होंने अभी हमें ज्वाइन किया है उनको एक बार फिर welcome. और एक चीज़ और भी है कि ये वाला सेशन बड़ा मज़ेदार जा रहा है, इसको मैं अपने यूट्यूब चैनल पे इस सेशन के फ़ौरन बाद अपलोड कर दूंगी। और जिस जिसने ये वाला सेशन नहीं देखा वो शराफत से Khadija Mahmood Shahid ऑफिशियल मेरा जो यूट्यूब चैनल है उस पर जाए, उसको सब्सक्राइब करे और फिर इस वाले वीडियो को भी लाइक करे। अब तो मैं जो ना डांटने पे आ गई हूँ, लड़ाइयाँ करने पे आ गई हूँ। ओके, क्योंकि अपनों से आप लड़ भी सकते हैं, अपनों से आप मान से कह सकते हैं कि भाई मेरा चैनल सब्सक्राइब करो। एक तनासुब से हुसैन हवा कहना, एक तनासुब से मुझे खल्क़ खुदा खींचती है, ढील देती है ज़रा और ज़रा खींचती है। पानी मिकदार में कम आने लगे तो समझो आंख अबरू के मसामों से हवा खींचती है। भीड़ में हाथ छुड़ाऊं तो सगी माँ की तरह बद्दुआ दे के मुझे कोई दुआ खींचती है। ऐ मेरी शायरी में यूसुफ सानी तो नहीं, क्यों जुलेखा की तरह मेरी कबा खींचती है। मुझसे जिंदान के आदि को खबर क्या कि हवा सांस लेने में मदद करती है या खींचती है। एक जैसी है खुदा की भी गज़ल की भी ज़मीं, अपने दामन में सभी को ये बला खींचती है। क्या बात है। हुसैन हवा कह रहे हैं हम लोग हैं अजाब इलाही से बेखबर, ए बेखबर अजाब इलाही यही तो है। दिल से दुआएं अल्लाह पाक अपने अजाब से कभी किसी को रूशनास ना करे। मैं तो सिर्फ अल्लाह पाक से हमेशा एक बात करती हूँ कि अल्लाह मियाँ, मैं सिर्फ इतना जानती हूँ कि तू गफूर है, तू रहीम है, तू करीम है, मुझे कभी भी कहारी और जब्बारी का रूप ना दिखाना, हमेशा करीमी और रहीमी का रूप दिखाए अल्लाह मियाँ आप सबको भी। नवाजिश अली कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम मेरे भाई। तौकीर तकी, मैं आपका नया मेंबर और एफबी साथी हूँ, लेकिन जब आपको ज्वाइन करता हूँ आपका तारुफ सुन नहीं पाता। ओ ओ ओ तौकीर तकी, मैं हसीना मोइज़ ऑफिशियल पेज की एडमिन हूँ, हसीना आपा की स्टूडेंट हूँ और मेरा ख्याल है कि जो बाकी पुराने मेंबर हैं वो तो सुन सुन के पक गए होंगे, लेकिन चूंकि आप मेरे नए फेसबुक फैमिली मेंबर हैं तो आपको मैं बता रही हूँ कि जब मैं अपनी मीडिया साइकोलॉजी का मेजर थीसिस कर रही थी तो हसीना मोइन मेरी मेंटोर थी और उसके बाद से मेरी मेंटोर भी हैं, मेरी गाइड भी हैं और बहुत कुछ है मेरी। तो I am so proud and honoured that I am Haseena Moin student. Tariq Tatla वालेकुम सलाम, निगहत फातिमा आमीन, Shahid Saifi Amrohvi hello madam, hello. Okay, Nawazish Ali कह रहे हैं, नवाजिश अली लाहौर से, दाता की नगरी से ये नवाजिश अली ने हमें ज्वाइन किया है। फवाद मजहर ने इकबाल डे स्पेशल में और भी कुछ कहा है। ओके, ये तो मैंने अभी पढ़ा है फवाद। ओके, फर्रुख नवाज कह रहे हैं, अरे फर्रुख अपनी शायरी कर रहे हैं, अपनी गज़लों में तुझे इतना सराहा मैंने, जाने फर्रुख तुझे कहते हैं ज़माने वाले। क्या बात है फर्रुख, और शेयर करें प्लीज़, और अता हो। शाहिद सैफ़ी अमरोहवी कह रहे हैं हेलो हाय। ओके, मलिक साकिब कह रहे हैं आप मेरा ऊपर वाला कमेंट मिस कर चुकी हैं, तो मेरा भाई दोबारा लिख दो, दोबारा पढ़ दूंगी। मैंने तो कहा है कि जान के किसी का मिस नहीं करती हूँ, एकदम कभी बहुत सारे कमेंट्स आ जाते हैं उसमें स्किप हो जाता है। सो बड़ी बहन से नाराज़गी नहीं करनी, दोबारा कमेंट कर दो। एहतशाम इलाही बट कह रहे हैं तुम कोई बात क्यों नहीं करती, फिर कोई बात हो गई क्या? ओके, नैयर अब्बास, खिज़ां के केसरी पत्ते गमे हिजरां के कारी हैं। रुक जाए रुक जाए रुक जाए जी, सी मोर करने दें। हाँ, खिज़ां के केसरी पत्ते गमे हिजरां के कारी हैं, सुनो नफ़रत की सदियों पर मोहब्बत के अगर समझो तो दो लम्हे ही भारी हैं। क्या बात है। इजाज़ुर रहमान, बहुत ही खूब इंतखाब है अशार का, I like it too much. Ijazur Rahman, ये इंतखाब मेरी प्यारी फेसबुक फैमिली का है, so salute to my Facebook family. वो इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें शेयर कर रही है और मैं पढ़ रही हूँ। मोहम्मद हनीफ खान वालेकुम अस्सलाम। सुमेरा खालिद सलाम आपी, watching you from Toronto, that's great. कैसी हैं सुमेरा और कैसा है टोरंटो का मौसम? और लाहौर से मैं सुना है आज बड़ी ज़बरदस्त बारिश हुई है, तो इस वक्त लाहौर का मौसम कैसा है, ठंड आ गई है? जिन्होंने हमें लाहौर से ज्वाइन किया है। And Sumaira thanks for joining us. Shahid Saifi Amrohi वालेकुम अस्सलाम। एहतशाम इलाही बट कह रहे हैं, रुक जाएं रुक जाएं जी, थोड़ी सी लंबी गज़ल है। कैसी शिद्दत से तुझे हमने सराहा आहा, तेरी परछाई को भी टूट के चाहा आहा, आखिरी सांस की लज्जत कोई उससे पूछे, मरते मरते भी जो बीमार कराहा आहा। क्या बात है। शेर कहना है तो यूं कह के तेरा दुश्मन भी दुश्मनी भूल के चिल्ला उठे आहा आहा, तेरी आंखों में खटकता है मेरे जैसा फ़कीर, कैसा आला तेरा मयार है शाहा आहा। कल मेरे हक में था और आज मुखालिफ हुआ, कैसे बदला है बयां तूने गवाहा आहा। आज भी याद अगर आए तो झूम उठता हूँ, माह कामिल थी जबी नाम था माहा आहा। क्या बात है।
लाल खान पहोर, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल बाजी? बिल्कुल ठीक मेरे भाई, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? नैयर अब्बास कह रहे हैं कि रात राहत की जुस्तजू में खुशी की तलाश में गम पालती है उम्र गुरेज़ां नए नए, क्या बात है। अदनान खालिक, वालेकुम अस्सलाम। अदनान खालिक कह रहे हैं आप मुझे हमेशा कपिल शर्मा शो की याद दिलाती हैं। अल्लाह रहम करे, क्यों जी मैं आपको कपिल शर्मा शो की याद क्यों दिलाती हूँ, मैं तो शेर व शायरियाँ करती हूँ। फ़ाखिर शाह राज़ी, I was about to ask कि भाई अपना जो है आ, क्या कहते हैं, अपनी और भी कोई शेर शेयर करें, और आपने शेयर कर दिया। आ, अपने होने या ना होने की खबर होने को है, खूब लर्जा है कि शायद अब सहर होने को है। अपने होने या ना होने की खबर होने को है, ख्वाब लर्जा है कि शायद अब सहर होने को है। दर्द की तौहीन है बर्दाश्त के अंदर रहे, अज़्म परवाना शमा के बालों पर होने को है। मौत की दहलीज पर राज़ी ने लिखा खून से, ऐसा लगता है शुरू फिर से सफ़र होने को है। क्या बात है राज़ी। इन्होंने लिखा है कि आता रहता हूँ, डीपी बदली है, बस राज़ी नाम याद कर लें। जी बिल्कुल, आज से राज़ी नाम मैंने याद कर लिया। मुनीबा वड़ाइच, लोग कहते हैं तेरा इश्क शिफा है होगा, पर यह हर ज़ख्म का मरहम तो नहीं हो सकता। उमर अजीज़ का शेर, क्या बात है मुनीबा। और फिर मैं भी एक शेर सुनाती हूँ मसीहा का। कहते हैं तुझको लोग मसीहा नफस, मगर एक शख्स मर गया है तुझे देखने के बाद। ओके फ़र्रुख नवाज़। अच्छा ये तो मैंने अभी, अच्छा सभी सवाबी खैबर पख्तूनख्वा से फ़र्रुख नवाज़ फ़र्रुख ने अपना शेर शेयर किया है। अपनी गज़लों में तुझे इतना सराहा मैंने, जाने फ़र्रुख तुझे कहते हैं ज़माने वाले। Sumaira Khalid, love from Toronto आपी, lots of love from Pakistan my dear Sumaira. Ayesha Abdul Ghani, अस्सलाम वालेकुम आपी, कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ आयशा, आप कैसी हैं? तारिक तातला गज़ल के साथ हाजिर हुए हैं और गज़ल एक में मैं सी मोर पे जाती हूँ तो हाय अल्लाह जी, ये देखो ज़रा, ये ये देखें मैं सी मोर पे नहीं जा, ओ मोहम्मद शुजाउद्दीन की गज़ल लाए हैं तारिक तातला, रुक जाएं जी एक मिनट। वो है अब भी सजदे में ही रहें तो बने, या किसी और की सुने तो बने, उम्र भर खूब चाकरी कर ली अब कोई और खुदा करें तो बने, एक एक कतरे का हिसाब न लो, खून है आंख से रोलें तो बने, आग ने आग को हवा दी है पानियों से उधार लें तो बने। अदनान खालिक, रिंदों को भी मालूम है सूफ़ी के, अरे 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 रुके रुके, इतनी अच्छी अच्छी चीज़ें सी मोर पे आगे उड़ जाती है, रुक जाएं। हाय अल्लाह, ये देखें ज़रा, हाँ दोबारा से पढ़ूंगी। अदनान खालिक कह रहे हैं कि रिंदों को भी मालूम है सूफ़ी के कमालात, हर चंद के मशहूर नहीं उनकी करामात, खुद गिरियो खुददारियो गुलबर गुलबंग अनल हक, आज़ाद जो सालिक तो यह हैं ये उसके मकामात। आज़ाद जॉन, इसको अगर मुझे आप उर्दू में भेज दें तो मैं अच्छे से पढ़ लूँ, क्योंकि रोमन में उर्दू शायरी पढ़ी नहीं जा रही। मोहम्मद मुस्लिन कह रहे हैं सलाम आप आप समेत सबको। अच्छा जी, आप सबको जो है मुस्लिन का सलाम है।
लाल खान पहुर कह रहे हैं, अगर दर्द देना था तो प्यार कर लेते मुर्शिद, सोफे में सुई रखने की क्या ज़रूरत थी? ये देखें ज़रा, इनके मुर्शिद भी कैसे हैं, सोफे में सुई रख रहे हैं इनके लिए। अच्छा जी, नैयर अब्बास ये मैंने अभी पढ़ी है, ये मैं क्यों उसको फ़ोन करूं क्योंकि उसको भी पता था कि कल पहली बारिश थी। ओके जी, आयशा अब्दुल गनी आप ही, मैं भी आपकी रेगुलर लिसनर हो गई हूँ, जब भी आपको सुनती हूँ तो आपसे शेर कहना ही भूल जाती हूँ। हो ऐसा क्यों है? जल्दी से शेर ढूंढने और शेयर करें, मुझे नहीं पता, मैं अब आपका नाम के साथ पढ़ना चाहती हूँ। जिस जिसने अभी अभी हमें ज्वाइन किया है वेलकम, सलामत रहें, शाद रहें, आबाद रहें, खुशियों के साथ दुनिया की हर खुशी आपको मिले, कोई गम कभी छू के ना गुजरे। और जिस जिसने हमें ज्वाइन किया है उनको ये बता दूं कि मैं ये वाला पूरा सेशन अपने YouTube channel Khadija Mahmood Shahid official पे अपलोड करूंगी। शराफत से सब्सक्राइब करें और उधर भी देखें, इधर भी शेयर करूंगी। अमजद इकबाल मलिक, वो तेरे हुस्न का जादू हो कि मेरा गमे दिल, हर मुसाफिर को किसी घाट उतर जाना है। क्या बात है। और ये अमजद इस्लाम अमजद का है। अच्छा जी, नवाजिश अली कह रहे हैं कि बहुत अरसे बाद हाज़िरी। हाँ तो ये क्यों इतने अरसे बाद हाज़िरी है? अब किधर है आपकी एप्लीकेशन? लिखा है, एक ताज़ा काविश शेयर की है कि सदाएं तिश्नगी की गूंजती हैं, ज़मीनें बादलों को खोजती हैं, दयारे गैर में जो खो गया है उसे गाँवों की आंखें ढूंढती हैं, मेरा बच्चा किसी से कम नहीं है। ये माएँ कितना अच्छा सोचती हैं, वो आंखें कितनी बोझल हो चुकी हैं, बड़ी मुश्किल से आंसू रोकती हैं। ये शब की चांदनी है मेरी दुश्मन, ये किरणें मेरी नींदें नोचती हैं। मेरी आवाज़ें ऊंचे गुंबदों से मेरी जानें भी आखिर लौटती हैं। किसी सरगोशियाँ, कई सरगोशियाँ अक्सर हवा में तेरे लहजे की सूरत बोलती हैं। क्या बात है नवाजिश अली, इतनी अच्छी शायरी कहाँ छुपा के रखी थी भाई। हुसैन हवा कह रहे हैं, हमें इंसान नहीं कोई समझता, तुम्हें तो फिर खुदा समझा गया है। गरेबानों में क्या झांकें कि अपने गरेबाम गरेबानों में अब रह क्या गया है। तुम्हें दिल के चले जाने पे क्या गम, तुम्हारा कौन सा अपना गया है। हुसैन एक शख्स का शौक़ हकूमत मेरी पूरी ज़मीं ही खा गया। क्या बात है हुसैन, क्या कहने। हुसैन हवा कह रहे हैं, नाराज़गी भी एक बहुत ही खूबसूरत रिश्ता है, इंसान दिल और दिमाग दोनों में ही बसा रहता है। भाई एक बात तो है कि आप किसी से भी नाराज़ हो, लेकिन आपने जो है ना, जो भी मेरी फेसबुक फैमिली है, मुझसे नाराज़ कोई नहीं होगा, बस ठीक है ना। ये आज वादा करके जाना है आप सबने। अमजद अली शाह कह रहे हैं, किया है प्यार जिसे हमने ज़िंदगी की तरह, वो आशना भी मिला हमसे अजनबी की तरह। किसे खबर थी बढ़ेगी कुछ और तारीकी, छुपेगा वो किसी बदली में चांदनी की तरह। पढ़ा के प्यास मेरी उसने हाथ छोड़ दिया, वो कर रहा था मुरव्वत भी दिल लगी की तरह। कभी ना सोचा था हमने कतील उसके लिए, करेगा हम पे सितम वो भी हर किसी की तरह।
ओके एहतशाम इलाही भट्ट कह रहे हैं I love November. Okay जी, क्यों? अब पता करते हैं ना कि इनको नवंबर क्यों इतना अच्छा लगता है। अच्छा जी, नवंबर की खसूसियात आई हैं जी। वो दर्जन भर महीनों से सदा मुमताज़ लगता है, नवंबर किस लिए आखिर हमेशा ख़ास लगता है। बहुत सहमी हुई सुबहें, उदासी से भरी शामें, दोपहरी दोपहरें रोई रोई सी, वो रातें खोई खोई सी। गरम दबीज़ हवाओं का, वो कम रोशन उजालों का, कभी गुजरे हवालों का, कभी मुश्किल सवालों का, बिछड़ जाने की मायूसी, मिलन की आस लगता है नवंबर इसलिए शायद हमेशा ख़ास लगता है। क्या बात है। ओके जी, हुसैन हवा कह रहे हैं, अभी सूरज नहीं डूबा ज़रा शाम हो, अभी सूरज नहीं डूबा ज़रा शाम होने दो, मैं खुद ही लौट जाऊंगा ज़रा नाकाम होने दो। मुझे बदनाम करने के बहाने ढूंढते हो क्यों, खुद ही हो जाऊंगा बदनाम ज़रा सा नाम होने दो। अभी मुझको नहीं करना एतराफ़ शिकस्त तुमसे, मैं सब तस्लीम कर लूँगा ये चर्चा आम होने दो। मेरी हस्ती नहीं अनमोल मैं फिर भी बिक नहीं सकता, वफाएं बेच लेना बस ज़रा नीलाम होने दो। क्या बात है। ओके, तौकीर तकी कह रहे हैं कि मैंने अपनी ज़िंदगी का प्राइम टाइम कराची में गुजारा, लगभग तेईस साल कराची, और कराची टीवी से बड़ी यादें वाबस्ता हैं। शायद हसीना आपा का एक प्ले भी पीटीवी से किया, काजिम पाशा साहब से। अरे ज़बरदस्त, शेयर करें ना, क्यों नहीं फिर शेयर करें, आपके पास इतनी अच्छी अच्छी यादें होंगी, तस्वीरें होंगी, ज़रूर शेयर करें। ओके, नहीं अब्बास कह रहे हैं, खूब रोया कब्र में जिस दम चले मुनकिर नकीर, याद आया मुझको तन्हा छोड़ जाना यार का। क्या बात है। फर्रुख नवाज कह रहे हैं, रुकें जी, तेरी नहीं थी यार हसीनों की बात थी, कुछ लालो गौहर और नगीन, कुछ लालो गौहर और नगीनों की बात थी। दरिया चढ़ा तो इसलिए दिल डूबने लगा, साहिल पे रहने वाले मकीनों की बात थी। ये कत्ल जो हुए हैं यूं ही तो नहीं हुए, भाई थे चार और ज़मीनों की बात थी। सच सच तो ये है कि अपना कोई जिक्र ही न था, ऐवां की बात तख्त नशीनों की बात थी। फर्रुख जुदाई के जो मेरे बीस साल थे, तेरे लिए वो चंद महीनों की बात थी। क्या कहने, वाकई ये जो जुदाई को एक्सपीरियंस करता है उससे पूछें कि एक एक लम्हा जो है किस तरह गुजरता है। अमजद इकबाल मलिक कह रहे हैं, तिनकों को जोड़ जोड़ बनाया था आशियाँ, हल्की सी एक हवा ने सभी कुछ उड़ा दिया। उड़ना था जिसको अपने ही पर नोचता रहा, यूं आंधियों ने उसका मुकद्दर सुला दिया। क्या क्या न जिंदगी ने तमाशे दिखा दिए, रोते हंसा दिया कभी हंसते रुला दिया। हर दोस्ती के भेस में दुश्मन छुपे मिले, अमजद को ज़िंदगी ने बहुत कुछ सिखा दिया। क्या बात है अमजद साहब आपकी शायरी की, और शेयर कीजिए। ओके जी, नैयर अब्बास जो हैं कह रहे हैं, शाम गम जब बिखर गई होगी, जाने किस किस के घर गई होगी। इतनी लर्जा न थी चिराग की लौ, अपने साए से डर गई होगी। चांदनी एक शब की मेहमा थी, सुबह होते ही मर गई होगी। देर तक वो खफा रहे मुझसे, दूर तक ये खबर गई होगी। एक दरिया के रुख बदलते ही एक नदी फिर उतर गई होगी। जिस तरफ वो सफ़र पे निकला था, सारी रौनक उधर गई होगी। रात सूरज को ढूंढने के लिए ताबहद सहर गई होगी। मेरी यादों की धूप छाँव में उसकी सूरत निखर गई होगी। या ताल्लुक न निभ सका उससे, या तबीयत ही भर गई होगी। तेरी पल भर की दोस्ती मोहसिन उसको बदनाम कर गई होगी। क्या बात है। शाह सनाउल्लाह, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? मेरा ख्याल है पहली बार आप ने शेयर किया है, या अगर दूसरी बार, मतलब आज के सेशन में मैंने देखा पहली बार आपकी अभी शेयरिंग आई है। दुख की तस्कीन रिसाले तो नहीं कर सकते, ये फसाने ये मकाले तो नहीं कर सकते। रोशनी चाहिए लेकिन इसी एक शौक में है, रोशनी चाहिए लेकिन इसी एक शौक में हम घर को शोलों के हवाले तो नहीं कर सकते। बदगुमा हमसे हैं कुछ लोग तो मजबूर हैं हम, साफ हर जहन के जाले तो नहीं कर सकते। क्या बात है, बेहतरीन। ओके जी हुसैन हवा। ओके जी, जिसने अभी अभी हमें ज्वाइन किया, मैं नए नए मेरे पास आ रही होती हैं नोटिफिकेशन, जिसने अभी अभी ज्वाइन किया, सलामत रहें, शाद रहें, आबाद रहें, वेलकम. और सीने में जलन, हुसैन हवा कह रहे हैं कि सीने में जलन, आंखों में तूफान सा क्यों है, इस शहर में हर शख्स परेशान सा क्यों है। दिल है तो धड़कने का बहाना कोई ढूंढे, पत्थर की तरह बेबस और बेजान सा क्यों है। तन्हाई की ये कौन सी मंजिल है रफ़ीक़ो, ता बद ता हद नज़र एक बयाबान सा क्यों है। क्या बात है। ओके, आयशा अब्दुल गनी कह रही हैं, कहीं तो कोई समंदर मिजाज दोस्त मिले कि जिसका एक किनारा हो जो हमारा हो। क्या बात है। लिखा है आप ही आपने कहा तो ट्राई किया, प्लीज़ रीड कीजिएगा ये शेर। Ayesha thank you so much, मैं दोबारा पढ़ रही हूँ। कहीं आयशा अब्दुल गनी ने शेयर किया है, कहीं तो कोई समंदर मिजाज दोस्त मिले कि जिसका एक किनारा हो जो हमारा हो। क्या बात है आयशा, thank you. Nayyar Abbas कह रहे हैं, शायद अलम भी कोई बड़ी चीज़ है सफ़ी, कुरान की इब्तिदा है अलिफ लाम मीम से। ओके। फ़र्रुख नवाज़ कह रहे हैं, अभी तो साथ हैं हम तुम समंदर की मुसाफत में, किनारा जब नज़र आए किनारा मुझसे कर लेना। किसी भी चीज़ का फ़र्रुख कभी बदला ना मांगूंगा, ज़रूरत हो जो सांसों की उधारा मुझसे कर लेना। फ़र्रुख इतनी कमाल की शायरी है, कहाँ छुपा के रखी थी मेरे भाई, ऐसे तो नहीं ना करते, शेयर किया करें।
ओके, फातिमा जाफ़र सादिक कह रही हैं, ज़िंदगी तेरा सभी हुस्न बजा है, लेकिन तुझको जो गौर से देखेगा वो डर जाएगा। क्या बात है। हुसैन हवा कह रहे हैं, रुक जाएं जी, सी मोर सी मोर सी मोर सी मोर। भैया आपकी एडमिन जो है ना वो टेक्नो नहीं है, उस वो सी मोर पे जाती हैं और उसके बाद कुछ और ही मोर आ जाता है। हुसैन हवा कह रहे हैं, जबर की कोख से भी प्यार निकल आया है, मारने वाला मददगार निकल आया है। रात दिन मांगता रहता है दुआ बारिश की, एक पौधा सरे दीवार निकल आया। क्या बात है। अच्छा, फातिमा जाफ़र सादिक कह रही हैं अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ फातिमा, दुआएं आप सबकी। शाफ़ी अली ज़बरदस्त, thank you so very much. आप सबकी मोहब्बतें और मोहब्बतों का शुक्रिया, आप सबकी मोहब्बतों की मैं हमेशा मकरूज़ रह-, रहती हूँ और रहूँगी। रुकें जी, ताशफीन तारिक ने कुछ भेजा और मैं सीमोर, अ, की जो है ना, मेरी और सीमोर की जंग लड़ाई इस वक्त जारी है। ओके, ताशफीन तारिक, अजब तकाजे हैं चाहतों के, बड़ी कठिन ये मुसाफतें हैं। मैं जिसकी राहों में बिछ गया हूँ उसी को मुझसे शिकायतें हैं। शिकायतें सब बजा हैं, लेकिन मैं कैसे उसको यकीन दिलाऊं। वो मुझको जहाँ से अजीज़ तर है उसे भुलाऊं तो मर न जाऊं। मैं इस खामोशी के इम्तिहान में कहाँ कहाँ से गुज़र गया हूँ, उसे खबर भी नहीं है शायद मैं धीरे धीरे बिखर गया हूँ। क्या बात है। नाजी नासिक, सलाम अलैकुम, कैसी हैं आप? ओके, रुक जाएं जी, रुक जाएं एक मिनट, सी मोर पे जहाँ अल्लाह देखो ज़रा सी मोर वहाँ। ओके, नाजी, ना, नाजी नासिक कह रही हैं, वफा सरिश्त में होती तो सामने आती, वो क्या फलक से निभाएंगे जो ज़मीं के नहीं। क्या बात है। नैयर अब्बास कह रहे हैं, शायरी बाइस तस्कीन गिरफ्ता दिल है, वरना क्या रखा है इस दादो पजीराई में। क्यों नहीं जी, खुशी होती है दादो पजीराई से, ऐसा क्यों है? ओके, शाह सनाउल्ला कह रहे हैं, रुक जाइए जी एक मिनट। अच्छा एक बार और मैं बता रही हूँ, अगर किसी का कमेंट मिस हो जाए प्लीज़ दोबारा कमेंट कर लीजिएगा। मैं जान के किसी का कमेंट मिस नहीं कर रही, कभी कभी एकदम कमेंट्स आते हैं तो कोई स्किप हो जाता है, तो प्लीज़ नाराज़ नहीं होना, बड़ी बहन से खफा होने की बिल्कुल नहीं हो रही। ओके जी, शाह सनाउल्ला, सरकार मुस्कुरा के जिधर देखने लगे, रहमत मेरे खुदा की उधर देखने लगे। मेरे तसव्वुरात का आलम न पूछिए, घर बैठ के हुजूर का घर देखने लगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐसी चमक हुजूर के तलवों में देखकर शर्मा के खुद को शम्स कमर देखने लगे। सिदरा से आगे जब बढ़े सरकार के कदम, जिब्रील घूम घूम के पर देखने लगे। क्या बात है। कहा जिब्रील ने सिदरा तलक मेरी रसाई है, है मंजिलें आगे क्या नबी जाने खुदा जाने। सदा देना ही मेरा काम था, मैंने सदा दे दी, वो क्या देंगे मैं क्या लूँगा, सखी जाने गदा जाने। ओके, जज़ाकल्लाह, बहुत खूबसूरत शाह सनाउल्लाह नैयर अब्बास, हमारी जान गई उनकी बदगुमानी न गई, फरिश्ते कब्र में भेजे हैं इम्तिहान के लिए। हाय देखो ज़रा। फ़खर शाह राज़ी, मुझे पैगाम आया है। रुकें जी, रुकें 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 रुकें। मुझे पैगाम आया है जो तुमको भी बताना है, चाहे सर कलम हो पर मुझे सच ही सुनाना है। यहाँ हर एक चेहरे पर लिखी है दास्तां उसकी, छुपाए छुप नहीं सकता ये वो सच्चा फसाना है। बड़ी देरीना उलझन है, कोई समझे भला कैसे, बज़ाहिर अपना लगता है जो हर ताल्लुक बेगाना है। मेरे कातिल मुझे हर हाल में तुझसे अकीदत है, झुका है सर मेरा तुझको फ़कत खंजर चलाना है। न मांगा था कभी मैंने ये जीवन जो दिया तुमने, दरअसल अहद है तेरा मगर मुझको निभाना है। जहन्नुम और जन्नत से बड़ा बेजार है ये दिल, नहीं परवाह कोई दिल को जहाँ भी मुझको जाना है। मैं राज़ी हूँ यहाँ हर हाल में जो भी मुयस्सर है, वहाँ क्या खुद वहाँ क्या हूर क्या नहरें, बस एक लालच पुराना है। क्या बात है राज़ी साहब, बेहतरीन। फातिमा जाफ़र सादिक, आपके बैग पे किसकी तस्वीर है जी? मेरे बैग पे मेरे हस्बैंड की तस्वीर है। ओके जी। अ, हुसैन हवा, ज़ुबान चुप और नज़रें झुका के जीते हैं, गरीब लोग तो सर को हिला के जीते हैं। क्या बात है। फर्रुख नवाज़, रुक जाएं जी, अ, एक मिनट एक मिनट, ये देखें मैं सी मोर कर रही हूँ। ओके रुकें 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 रुकें, ओके। बंद मुट्ठी से निकल जाते हो, हद करते हो, हमको बातों से ही बहलाते हो, हद करते हो। जिस्म की ऐसी महक जो मुझे पागल कर दे, बन के खुशबू मुझे महकाते हो, हद करते हो। क्या कहूँ कौन सा जादू है तेरे हाथों में, मेरे बालों को जो सहलाते हो, हद करते हो। अपने हक के लिए आवाज़ उठाऊं, जिस दम मुझको दीवार में चुनवाते हो, हद करते हो। उम्र भर कौन जवां रहता है जाने फर्रुख, फिर भी तुम हुस्न पे इतराते हो, हद करते हो। क्या बात है फर्रुख, बहुत खूबसूरत। फर्रुख अगर आपकी कोई किताब है तो मुझे बताइए, मैं ज़रूर उसको ख़रीदूंगी। उमर अजीज़ के शेर के साथ मुनीबा वड़ाइच आई हैं कि बचपना था तो हुकूमत थी सितारों पर भी, वक्त ने मुझसे मेरा नक़द तख़य्युल छीना। ओके, बचपना था तो हुकूमत थी सितारों पर भी, वक्त ने मुझसे मेरा नक़द तख़य्युल छीना। क्या बात है। ओके, फातिमा जाफ़र सादिक कह रही हैं प्लीज़ ये गज़ल यहाँ शेयर कर दें। कौन सी गज़ल फातिमा मुझे बताएं। ओके शाफिया अली, रुकें जी शाफिया अली, मैं एक मिनट, सीमोर, सॉरी सॉरी सीमोर सीमोर, हाय अल्लाह जी दब जाओ ना। ये देखो ये सीमोर, ये सीमोर तंग कर रहा है, ये देखो ये सीमोर, हाँ शुक्र खुदा का, thank you. खुशी आए, खुश आए तुझे शहर मुनाफिक की अमीरी, हम लोगों को सच कहने की आदत भी थी।
उस तर के ताल्लुक पे परेशान तो हूँ, लेकिन अब तक के तेरे साथ पे हैरत भी बहुत थी। क्या बात है, इसको दोबारा पढ़ूंगी। खुश आए तुझे शहर मुनाफिक की अमीरी, हम लोगों को सच कहने की आदत भी बहुत थी। इस तर्क ताल्लुक पे परेशान तो हूँ, लेकिन अब तक तेरे साथ पे हैरत भी बहुत थी। शाह सनाउल्लाह कह रहे हैं कि फ़ातिमा जाफ़र सादिक के जो है, अच्छा ओके, ये है सरकार मुस्कुरा के, शाह सनाउल्लाह ने शेयर किया कि फ़ातिमा जाफ़र सादिक दोबारा सुनना चाहते हैं। सरकार का नाम है, क्यों नहीं हम सब दोबारा सुनना चाहेंगे। सरकार मुस्कुरा के जिधर देखने लगे, रहमत मेरी खुदा की उधर देखने लगे। मेरे तसव्वुरात का आलम न पूछिए, घर बैठ के हुजूर का घर देखने लगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐसी चमक हुजूर के तलवों में देखकर शर्मा के खुद को शम्स कमर देखने लगे। सिदरा से आगे जब बढ़े सरकार के कदम, जिब्रील घूम घूम के पर देखने लगे। क्या बात है शमीम फातिमा, ज़बरदस्त, thank you so much. और ज़बरदस्त तो वो सारा कलाम है जो मेरी फेसबुक फैमिली शेयर कर रही है। ओके जी फ़रोख, फ़रोख मुझे अभी कमेंट में बताइए अगर आपकी कोई किताब है तो मैंने लाजमी ख़रीदनी है। ओके, और जिस जिस जो जो अपना अपना कलाम शेयर कर रहा है, मुझे अपनी प्लीज़ इनबॉक्स में किताब का नाम आपने बताना है और मुझे ये बताना है कहाँ से मिलती है, मैं लाजमी उसको लूँगी और उसके बाद मैं उस पर यहाँ जो है उसके पूरा रिव्यू भी इधर शेयर करूँगी। मोहब्बत के फ़र्रुख नवाज़ कह रहे हैं कि मोहब्बत के सफ़र को हर घड़ी दुश्वार करता था, वो हर एक रास्ते को मेरे नाहमवार करता था। गज़ल लिखकर तेरी दीवार पर लटका के जब आता तो सारी रात फिर गिरिया दरो दीवार करता था। मेरे एहसास को छलनी किए देता था हर लम्हा, ये कार खैर मेरे शहर का अखबार करता था। जिसे तुम चाह कर भी पार हरगिज़ कर नहीं पाए, मैं टूटी फूटी कश्ती से वो दरिया पार करता था। सुना है एक जालिम शहर में ऐसा भी आया था जो मरने के लिए बच्चों को भी तैयार करता था। मेरे अतराफ में शहनाइयाँ सी बजने लगती थीं, मोहब्बत का कभी फ़र्रुख वो जब इजहार करता था। क्या कहने फ़र्रुख, बहुत लाजवाब। तौकीर तकी कहते हैं, हाय अल्लाह जी, हाय हाय हाय, एक मिनट। अच्छा एक बार मैं फिर बता रही हूँ कि अगर किसी का कमेंट मिस हो गया है, कोई स्किप हो गया, प्लीज़ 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 उसको रीशेयर कर दें। तौकीर तकी कह रहे हैं, ज़िंदगी ज़दे तन्हाई है, अजब रुत गम की छाई है, दिल बड़ा ही उदास है, दिल बड़ा ही उदास है, आज सरे शाम तेरी याद आई है, तू था तो मुझे मालूम न था किस कदर अजियत ये जुदाई है। क्या बात है, जुदाई वैसे बहुत अजियतनाक होती है। ओके जी, क्या बात है जी, शेरों की जो है वो शेयरिंग रुक गई है। क्या मैं फिर अपनी पसंदीदा चीज़ें सुनाना शुरू कर दूं? इश्क में हुक्म अदूली भी हमें आती है, टलने वाले तो नहीं हैं तेरे इनकार से हम। ओके, करोना अरोरा आदाब, जब करोना हैप्पी दिवाली। और जो जो जहाँ जहाँ इस वक्त रोशनियों का और जश्न मना रहे हैं, सच की फ़तह का जश्न मना रहे हैं, उन सबको हम सब की तरफ से दिवाली की बहुत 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 मुबारकबाद। And let's beat all Ravans together. Corona, happy Diwali once again and thanks a lot for joining us. Okay जी, इश्क इस दौर ख़ता साज में मुमकिन ही न था, मैं भी हैरान हूँ मैंने तुझे चाहा कैसे। ओके, फ़र्रुख नवाज़ कह रहे हैं, जब मोहब्बत की कोई नज़्म सुनाई मैंने, आग जलते हुए पानी में लगाई मैंने, वक्त रुखसत मेरा दिल डूब रहा है लेकिन फिर भी आंखों में नमी आज न लाई मैंने, कैद में तेरे में खुशबाश जिया करता था, इसलिए तो कभी चाही न रिहाई मैंने, इससे बढ़कर तुझे हमदम मैं भला क्या देता, अपने दिल तक तुझे दे दी है रसाई मैंने, आजमाने के लिए उसने फ़कत मांगी और बख्श दी ताब अबद उसको जुदाई मैंने, उस सितमगर का भी दिल टूट गया था फ़र्रुख, हिजर की अपनी जो रूदाद सुनाई मैंने। फ़र्रुख बहुत खूबसूरत शायरी, बहुत लाजवाब शायरी। करुणा अरोरा दिवाली मुबारक दिया आपको भी एक बार फिर दिवाली मुबारक। और जो जो जहाँ जहाँ रोशनियों का इस वक्त ये जश्न मना रहे हैं, इस वक्त ये त्यौहार मना रहे हैं, उन सबको दिली मुबारकबाद। और जैसे मैंने कहा है कि हक़ और सच की फ़तह का जश्न जो भी मना रहा है, उन सब के लिए दुआ है कि अल्लाह ताला आपके घरों में भी ये रोशनियाँ और ये ताज़गियाँ हमेशा कायम रहें। फ़र्रुख नवाज़ कह रहे हैं, जब मोहब्बत की कोई नज़्म सुनाई मैंने। अच्छा, ये तो मैंने अभी पढ़ा है, हाँ ये तो मैंने अभी पढ़ा है। अच्छा, करुणा अरोरा कह रही है वाह, ओके। एक और चीज़ मैं सुनाती हूँ कि हर शम्मा बुझी रफ्ता रफ्ता, हर ख्वाब लुटा धीरे धीरे, शीशा न सही पत्थर भी न था, दिल टूट गया धीरे धीरे। बरसों में मरासिम बनते हैं, लम्हों में भला क्या टूटेंगे, तू मुझसे बिछड़ना चाहे तो दीवार उठा धीरे धीरे। दिल कैसे जला किस वक्त जला, हमको भी पता आखिर में चला, फैला है धुआं चुपके चुपके, सुलझी है चिता धीरे धीरे। ओके जी, फ़र्रुख नवाज़। फ़र्रुख अपनी किताब का नाम लाजमी इनबॉक्स करना है मेरा भाई। ओके, फ़र्रुख कह रहे हैं, जोड़कर हाथ कहा मुझसे तो बस इतना कहा, दिल में रखना तो फ़कत मेरी मोहब्बत रखना, तुम किसी और को हरगिज़ ना दिखाना, फ़र्रुख मेरी तस्वीर अमानत है अमानत रखना। क्या बात है। गुलजार अली ने आप सबके लिए बहुत सारे दिल भिजवाए और कह रहे हैं माशाल्लाह वेरी नाइस एक्सेलेंट। मैं आपको बताऊं, मेरी फेसबुक फैमिली की चॉइस इतनी को ज़बरदस्त है, इतनी प्यारी प्यारी चीज़ें शेयर करती है और फिर मुझे वो पढ़ने में मज़ा भी बड़ा आता है। और ये राज़ी साहब आए, फ़ाखिर शाह राज़ी, अगर आपकी भी कोई किताब है, आप साहिब किताब हैं, तो प्लीज़ अपनी किताब का नाम इनबॉक्स में आपने लाजमी शेयर करना है। हम एक दुनिया बसाए हैं मोहब्बत नाम हो जिसका, इमारत वो बनाए, इमारत वो बनाए हैं मोहब्बत बाम हो जिसका। बहुत बाजार देखे हैं, कई नीलामियाँ देखी, अब एक बोली लगाते हैं मोहब्बत दाम हो जिसका। अगरचे अगरचे मैं एक कश्ती में लड़खड़ाना ऐन फितरत है। अगर ये सॉरी कुछ वो है, अगरचे हाई है या वो टाइपो एरर है, कभी ना डगमगाए वो मोहब्बत जाम हो जिसका। मोहब्बत के सफ़र में हर कदम तेरा मुक़द्दस है, सिरात मुस्तकीमी है मोहब्बत गाम हो जिसका। कोई भी काम हो करके फरागत मिल ही जाती है, सदा मसरूफ़ रहता है मोहब्बत काम हो जिसका। क्या बात है राजी साहब। डॉक्टर शुजाउद्दीन वालेकुम सलाम, इतनी देर से ज्वाइन किया है, कहाँ थे आप? लेट आने पे आपको सज़ा मिलेगी। कोई अच्छा सा शेर जल्दी से शेयर करें। इश्क बनने में है दरकार ज़माने उसको, तुम अभी जिस्म की आदत में यहाँ आए हो। ओके, इश्क ममनुआ है फिर भी ये दिल इश्क करने से रुकता नहीं। करुणा अरोरा कह रही हैं सुभान अल्लाह क्या उम्दा नज़म है। Thank you so very much Karuna. Okay जी, आ, एक बार फिर जो है रिमाइंड करा रही हूँ कि जिस जिसने हमें अभी लेट ज्वाइन किया, आज का सेशन बहुत मज़ेदार था, बहुत अच्छा था, और जिसने मिस किया है Khadija Mahmood Shahid ऑफिशियल को अभी सब्सक्राइब करें। थोड़ी देर बाद ये वाला सेशन जो है उधर अपलोड हो जाएगा और उसमें ये वाले शेर ऊपर लिखे हुए नहीं आएंगे, मेरी ही ज़बान में आप सुनेंगे। ओके जी, अब मैं आपको अब अपनी कुछ पसंद की चीज़ें सुना रही हूँ। ओके, आ, अच्छा, मैं कशी आ, मैं कशी गाम फ़खर, मुझे वाकई इसको ना वो हमज़ा और उसमें मैं थोड़ी कंफ्यूज हो रही हूँ। अगर आप इसको रोमन में, इसको रोमन में कर दें और खफा नहीं होना। शाजिया रिजवान अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप और इतनी देर से क्यों आपने हाज़िरी दी है ये बताएं, हम सब इतनी देर से इंतज़ार कर रहे थे। शाजिया रिजवान बहुत अच्छे शेर शेयर करती हैं, हमारी रेगुलर मेंबर हैं। हमें खबर है ख़राब होंगे, अधूरे सपने अजाब होंगे, जो की मोहब्बत तो सोचना क्या, सवाल होंगे जवाब होंगे। है याद मुझको कि कह रहे थे हमेशा दिल की किताब होंगे, रहेंगे बन के कसक सी दिल में जो जागी आंखों के ख्वाब होंगे। मोहब्बतें मिट सकी हैं किससे, यही संदेशे गुलाब होंगे, उसी सितमगर के नाम यारो मेरे सभी इंतसाब होंगे। जिन्हें सुकून समझा हमने शाकिर, खबर न थी इज़्तिराब होंगे। शाजिया रिजवान कहनी इस्लाम को वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी, फ़र्रुख नवाज़ ने अपना तारुफ लिखा है और मैं चाह रही हूँ आप सब लोग सुने। रुक जाएं जी एक मिनट। हाँ, अरे माशाल्लाह मेरा ये भाई कितना ज़बरदस्त, कहाँ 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 छुपा, इतना टैलेंट किधर छुपा के रखते हैं। क्रिएटिविटी क्लब जो है मेरा, sorry creativity unlimited club join करें और प्लीज़ उसमें ये सारी चीज़ें शेयर करें। नाम फ़र्रुख नवाज़ फ़र्रुख, आबाई इलाका सवाबी, गाँव कड्डी, पाकिस्तान, पेशा सिविल इंजीनियरिंग, दो हज़ार तीन से दो हज़ार अट्ठारह, दरस तदरीस दो दो हज़ार अट्ठारह ताहाल। छापशुदा किताबों की तफसील उदास चेहरा उदास आंखें उर्दू शेरी मजमुआ है, दो हज़ार आठ में छपा।
सतरी अरमानोना, ये पश्तो शेरी मजमुआ है 2011 में छपा। काश तुम समझ पाते उर्दू शायरी का मजमुआ है 2016 में छपा। आने वाली किताबों की तफसील है। मेरी कहानी मेरी ज़बानी, ये नसर है, नॉवलेट है, अभी गैर मतबुआ है। ख़तूत जाना नसर है, गैर मतबुआ है। उर्दू शेरी मजमुआ है, अभी वो भी गैर मतबुआ है। उर्दू शेरी मजमुआ एक और भी है, गैर मतबुआ है। पश्तो शेरी मजमुआ गैर मतबुआ है। कालम निगारी 2019 से ताहाल जारी। रोज़नामा शहबाज आवाज़ सुबह आज से मुंसलिक हूँ। अदबी खिदमात एफ़ एम नाइन्टी फोर सवाबी के उर्दू अदबी प्रोग्राम रात किनारे का मेज़बान 2013 से 2017 तक। एफ़ एम एक सौ पाँच अशारिया छः हसन अब्दाल के उर्दू अदबी प्रोग्राम रात किनारे का मेज़बान दो हज़ार उन्नीस ताहाल। ज़िलाई सदर हल्का अरबाब अरबाब ज़ौक़ सवाबी, ज़िलाई सदर तहरीक नफाज उर्दू पाकिस्तान एज़ाज़ात हैं। मकाला मकाला उनवान फ़र्रुख नवाज़ फ़र्रुख की शेरी खिदमात। मकाला निगार Mahwish Naeem Khan M A Urdu women university Swabi. मकाला है मकाला है फ़र्रुख नवाज़ फ़र्रुख की शायरी का तनकीदी मुतालिया। मकाला निगार हैं Kamran Khan M Phil university of Swabi. अरे इतने हमारे पास जीनियस लोग हैं और देखें छुप के बैठे हैं। खुदा का वास्ते क्रिएटिविटी अनलिमिटेड ग्रुप हमारा ज्वाइन करें, उधर भी प्लीज़ शेयर करें। और सवाबी मैं बता दूं, सवाबी बहादुरों का इलाका है, हमारे कैप्टन कर्नल शेर खान शहीद निशान हैदर का इलाका है सवाबी। तो सलाम। शाजिया रिजवान ने बहुत सारा प्यार आप सबके लिए भिजवाया। तौकीर तकी ने अपनी शायरी शेयर की है। बदला तेरा जो लहजा तो रुत ही बदल गई, जो बन पे थी बहार खिज़ां में बदल गई। आना तेरा मशहूर कैफियत कर गया, जाने की बात की तो कैफियत बदल गई। दिल परेशान उदासी है चार सू, बदले हैं हम या हमसे दुनिया बदल गई। क्या बात है तौकीर साहब। अच्छा जी, लाला जुनैन तेरा बिछड़ना भी मेरे लिए मुफीद रहा कि इस खसारे के बायस कई खसारे गए, बजा के तेरी हंसी का कोई कसूर नहीं, मगर जो लोग गलत फहमियों में मारे गए। अफकार अलवी का ये है। ओके, रूहानी ज़बान कहनी है माशाल्लाह, thank you so very much. और मेरा ख्याल है आज के लिए आज का सेशन काफ़ी हो गया है। और जिस जिसने अभी लेट ज्वाइन किया है उन, उनको भी अभी उनके लिए भी दुआएं। और जो पहले से हमारे साथ थे। अच्छा जी, फ़ाखिर सही राज़ी, रुकें जी, मैं दोबारा, हाय अल्लाह, बस ये, ये इसी शेर पे मैं अटकूंगी, मैं आपको बता रही हूँ। अगरचे मैं कशी में लड़खड़ाना ऐन फितरत है, हाँ बस ये मैं कशी ही है, मगर वो आ, मुझे शायद पढ़ना नहीं है, मैं दोबारा से पढ़ रही हूँ जी, ये मैंने गलत पढ़ी थी। अगरचे मैं कशी में लड़खड़ाना ऐन फितरत है, कभी ना डगमगाए वो मोहब्बत जाम हो जिसका। मोहब्बत के सफ़र में हर कदम तेरा मुक़द्दस है, सिरात मुस्तकीमी है मोहब्बत गाम है जिसका। और मतला में लफ्ज़ आते हैं आए नहीं। अच्छा चलें कोई बात नहीं जी, अगर मैंने कोई गलती की है तो सॉरी। फ़र्रुख नवाज़, फ़र्रुख नवाज़ आपकी ये भी मुझे बता दें कि किताबें कहाँ से मिल सकती हैं, ताकि मैं वो लूँ और मैं पढ़ूँ उनको। हमने जो लफ्ज़ लिखा तुझ पे लिखा, दिल से लिखा। एक यही काम सलीक़े से किया है हमने। हम रहे चुप के ना चर्चा हो तेरा लोगों में, प्यार भी यार तरीके से किया हमने। ये इन्होंने 20 सितंबर 2020 में लिखी है। और फिर उन्होंने कहा जिसको दावा था पारसाई का, मुर्तकिब वो हुआ बुराई का। तुमको शायद खबर नहीं, लेकिन बीसवां साल है जुदाई का। मान बैठा हूँ अपनी हर गलती, फ़ायदा क्या है अब लड़ाई का। मिट गया नाम और निशान उसका, जिसने दावा किया खुदाई का। बेहिसी इस कदर है दुनिया में, आज दुश्मन है भाई भाई का। जीत मुमकिन नहीं मेरे प्यारे, खौफ होकर शिकस्ता पाई का। चाह कर भी ना पा सका तुझको, खुद से शिकवा है नारसाई का। फैसला तुम सुनाने से पहले देना मौका मुझे सफ़ाई का। ये जो फर्रुख मैं खुद से रूठा हूँ, है ये सदमा तेरी जुदाई का, क्या बात है। और मेरा ख्याल है इसके साथ ही आज का सेशन जो है हम इसको ख़त्म करते हैं। जिस जिसने जहाँ जहाँ से जॉइन चाहिए, ओहो ऐसा कैसे ख़त्म करते हैं जी। शादिया रिजवान ने शेयर किया, उनको पढ़े बगैर कैसे जाऊँ मैं। खाक रख देंगे हथेली पे ज़माने वाले, तुम मोहब्बत के लिए हाथ बढ़ा कर देखो। आ, एक मिनट जी, आ, एक मिनट, कुछ चीज़ें कमेंट्स काफ़ी सारे आ गए हैं, एक मिनट, ओके। हाँ, खाक रख देंगे हथेली पे ज़माने वाले, तुम मोहब्बत के लिए हाथ बढ़ा कर देखो। टूट जाए तो क्या होती है दिल की हालत, एक शीशे को पत्थर पे गिरा कर देखो। क्या बात है शादिया। करुणा अरोड़ा कह रही हैं वाह, thank you so much. Ayesha Abdul Ghani कह रही हैं thank you आप ही, thank you किस बात का Ayesha, thank you so much, आपने इतनी अच्छी चीज़ें शेयर की। और इसके साथ ही अपनी मेज़बान Khadija Mahmood Shahid को इजाज़त दीजिए इस दुआ के साथ, सलामत रहें, खुश रहें, जो जहाँ है हमेशा खुश रहे, कभी कोई दुख छू के बिना गुजरे। और जिस जिस इतने अच्छे अच्छे शायर जो आज मैंने एक्सप्लोर किए हैं, प्लीज़ इनबॉक्स में अ, अपने बुक्स के नाम डिटेल ज़रूर शेयर करें। हमारा ग्रुप है क्रिएटिविटी अनलिमिटेड के नाम से, उसमें अपनी चीज़ें शेयर करें। मैं यहाँ सीना आपा के पेज पे शेयर करूँगी। और जाते हुए एक बार फिर कह रही हूँ बहुत प्यार से कि Khadija Mahmood, अच्छा फ़ारूक नवाज़ कह रहे हैं आप चैनल का लिंक शेयर कर दें। Khadija Mahmood Shahid ऑफिशियल है। वैसे मैं अभी यहाँ पे भी ये वाला पूरा प्रोग्राम जो है शेयर करूँगी, तो सबने जो है ना सब अच्छे बच्चे बन के ना उसको सब्सक्राइब करें। चलें शाबाश। ओके, फ़खर शाह राज़ी कह रहे हैं, वो कह रहे हैं सारे जहाँ की भीड़ से हम यार हो, हम पार हो गए, बस एक ही सनम के हम तो यार हो गए। हम खुद से बेखबर मज़े से महव ख्वाब थे, पर धड़कनों के शोर से बेदार हो गए। ये सॉरी किस बात की लिख रहे हैं भाई, ये बताएं ज़रा।
ठीक है जी, फिर अपना बहुत सारा ख्याल रखना है। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह फिर और बहुत सारी अच्छी शायरी के साथ हम मिलेंगे। और अब मैं जो है ना कुछ प्लान कर रही हूँ कुछ नई नई चीज़ों के और कुछ आप लोगों को असाइनमेंट्स देने के, और फिर हम उन असाइनमेंट्स पे बातें करेंगे। और कुछ कुछ लोगों ने बात की है कि स्क्रिप्ट राइटिंग पे वो कुछ सीखना चाह रहे हैं, उसकी वीडियोस मैं अपने दूसरे पेज जॉली गुड एंटरटेनमेंट पे शेयर करूँगी, उसको भी आप देखिएगा। लेकिन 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 Khadija Mahmood Shahid ऑफिशियल को ज्वाइन करना है जाने से पहले इस दुआ के साथ कि अल्लाह पाक आप सबको अपने ज़मान में रखे, जिसने हमें जहाँ जहाँ से ज्वाइन किया सलामत रहें, शाद रहें, आबाद रहें, आपके सारे प्यारे हमेशा आपके पास रहें, आपका कभी कोई प्यारा जो है उसे तकलीफ़ ना हो, कोई प्यारा आपसे कभी जुदा ना हो, खुशियाँ ही खुशियाँ जो हैं आपके रास्ते में आएँ, किसी गम का कभी सामना ना हो। अपनी मेज़बान Khadija Mahmood Shahid को इजाज़त दीजिए। सलामत रहें, शाद रहें, आबाद रहें, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। बहुत जल्द नेक्स्ट सेशन में मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।